खेत के सभी आदानों में सबसे महत्वपूर्ण बीज है, लेकिन बीज के बाद अगर कोई सबसे महत्वपूर्ण आदान है तो वो उर्वरक है। उर्वरक में डीएपी का बहुत महत्व है। डीएपी ने भारत के गेहूँ को स्थापित किया है, भारत को गेहूँ उत्पादन में अग्र, अग्रणी राष्ट्र बनाया है। गेहूँ की खेती में, धान की खेती में डीएपी एक सफल उर्वरक रहा है। लेकिन डीएपी का दुर्गुण भी है, यह मिट्टी को कड़क बनाता है, यानी जहाँ पर डीएपी का लगातार उपयोग किया जाता है वहाँ भूमि कड़क हो जाती है। जहाँ 20-25 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर से काम हो जाता था, अब वहाँ 50 से 60 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर का उपयोग करना पड़ता है। इसलिए इसके दुष्प्रभाव बहुत अधिक हैं। इन्हीं दुष्प्रभावों के निदान के लिए नैनो डीएपी एक विकल्प हो सकता है। जैसे नैनो यूरिया एक सफल उर्वरक रहा है, उसी प्रकार नैनो डीएपी भी एक सफल उर्वरक साबित हो सकता है। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा यह होगा, ज़मीन की जो भौतिक दशा है या भौतिक गुण है, उन गुणों में सुधार होगा, क्योंकि उनके अंदर जो रंध्रावकाश होता है, जो वायु का रिक्त स्थान होता है, पानी का रिक्त स्थान होता है, उसका अनुपात लगातार बिगड़ा है। तो नैनो यूरिया से ये फ़ायदा हो सकता है कि ज़मीन का जो विन्यास है वो विन्यास सही होगा। साथ ही साथ नैनो डीएपी की कीमत भी काफ़ी कम है, लगभग छः सौ रुपये रखी गई है। तो इस छः सौ रुपये में किसान को जो साढ़े तेरह सौ की बोरी लेना पड़ती है, उसका एक फ़ायदा मिलेगा, एक बेनिफिट मिलेगा कि किसान को बहुत अधिक राशि उपयोग नहीं करना पड़ेगी। इस प्रकार किसान की लागत कम होने से मुनाफा बढ़ता है। इसी प्रकार नैनो यूरिया के उपयोग से भी हमने ये देखा कि इसकी कम मात्रा लगी है और उपयोग में सहूलियत है, जिससे फसलोत्पादन में बढ़ोतरी हुई है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।